कहा गया पत्पदान मंतरी का वो स्टेट्मेंट के अगर किसी गाडी के टेर के नीचे एक कुत्टे का बच्चा बयाता है तो हमको तकलीफ होती है यह तो इनसान मर रहे हैं तो हम बेंफिल होता है कि नहीं होता है देखिए ये जो सरकार की जो बिहेवियर रहा है इनका फ्रोच रहा है ये विल्कुली क्लूलस है कोविड के कंट्रोल इनके निकल चुका है इनके पास इंसानियत नाम की चीज बाखी नहीं रही है अगर बाखी होती तो इतना इतनी बड़ी घलती के फॉरन कंट्री से तीन सो टन का एमरजन्सी कोविड एड दिल्ली एरपोर्ट पर रुका हुआ है जिसमें साड़े पांच हजार अक्सिजन कॉंसेंट्रेटर्स हैं तीन हजार दो सु अक्सिजन सिलिंडर हैं एक हजार एक लाख छटीस हजार रेमिडिस वर इंजेक्षन हैं अरे भाई आप इसको अगर दिल्ली में दे देते हैं पांच किलिमिटर है जहां पर अस्पताल में ऑक्सिजन नहीं मिलने से डॉक्टर मर रहे हैं पेशेंट्स मर रहे हैं करनाटा का में मर रहे हैं आखिर पांच दिन आपको क्यों लगते हैं आपको पहले से मालूम दोना चाहिए था आपको पहले से प्लान बनाना चाहिए था कि रेस्पेक्टिव स्टेट गॉर्मेंट्स को फॉरंड डिस्टिबू ने आइनको कोई पता ही नहीं है, कोई बलता है, एमपावर्ड गृूप अग मिनिस्टर्स, कोई बलता को और मिनिस्टर्स करेंगी, अजिए ये वक्त आपको एक्षन लेने का है, आप तो सुप्रेम कोट में जाकर कही दिये के पर्दान मंतरी और होम मिनिस्टर जिम्मेदा होंगे, इतने लोग मर रहे हैं तो जिम्मेदारी किस पर आएगी, कहां गया पत्पदान मंतरी का उस स्टेट्मेंट के, अगर किसी गाड़ी के टैर्क नीचे, एक कुटे का बच्चा वे आदा है, तो हमको तकलीफ होती है, आप इंसान मर रहे हैं, शम्शान घाट में लेकर पूछते रहेंगे, अरे बहुत जमीन पर देखिए ना, आप जमीन पर नाकाम साबित हो रहे हैं, आपके कोई हरकत नहीं कर रहे हैं, आपकी सरकार दिखी नहीं रहे हैं जमीन पर, आपकी सरकार से वीडियो कान्फरेंस में दिख रहे हैं, जमीन पर तो को सरकार उन life saving equipment पर निकालिए GST को एक एक ताइम तक निकालिए और फिर import duty आप रखे कि उसको भी निकालिए अरे जब foreign countries aid दे रही है बंगलादेश दे रहा है उस्बकिस्तान दे रहा है सब दे रहे हमको तो आपको तो यह काम करना चाहिए तना आप दिल्ली में embassies है आज एक African country का diplomat उसकी मौत हो गई उसको oxygen नहीं मिला military hospital लेकाना पड़ा उसको तो यह देखकर ऐसा लग रहा है कि सरकार बिल्कुली invisible हो चुकी है कहीं पर नजर नहीं आ दी